Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बनाएंगे हम कान्हा जी के लिए बहुत ही सुंदर सी ये ड्रेस, जो कि बनाई है मैंने दो कलर से। और ये ड्रेस बनाई है मैंने 5 नंबर के कान्हा जी के लिए। ये ड्रेस आप 4 नंबर के कान्हा जी को भी पहना सकते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल और बहुत ही ब्यूटीफुल सी ड्रेस है। इसे बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। और इसको देखिए, देखने में बहुत प्यारा लुक है इस ड्रेस का और ये बनाने में उतनी ही आसान है फ्रेंड्स। इसे आप बहुत ही आराम से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम आज की ड्रेस दो कलर से बनाएंगे और ये 2.5 mm का मेरा क्रोशिया हुक है। हमेशा मैं यही ऊन यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स, और क्रोशिया हुक भी इसीलिए सेम हमारा रहता है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ पे एक लूप बना लेंगे। इस तरीके से एक लूप बनाने के बाद फ्रेंड्स हमें यहाँ पे चेन लेनी है। ये देखिए हमने चेन ले ली, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे 16 चेन ले लिए। अब हम यहाँ पे 2 चेन एक्स्ट्रा लेंगे और 2 चेन एक्स्ट्रा लेने के बाद हम अपनी ये जो 2 चेन एक्स्ट्रा लिए हैं, एक और ये 2, ये दोनों चेनों को हम स्किप करेंगे और तीसरी चेन में फ्रेंड्स हमें एक डबल क्रोशिया कर लेना है। ये देखिए हमारा तीसरी चेन में डाला हमने क्रोशिया हुक और ये देखिए हमने एक डबल क्रोशिया कर दिया। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारा सेम चेन में हमें एक बार और डबल क्रोशिया कर लेना है और नेक्स्ट चेन में भी हमें सेम 2 बार डबल क्रोशिया करना है फ्रेंड्स। ये देखिए 2 बार डबल क्रोशिया हो गया और ये एक बार हो गया। और अब हमारा ये सेम चेन में 2 बार डबल क्रोशिया हो गया और इस चेन में भी 2 बार डबल क्रोशिया हो गया। सभी चेनों में फ्रेंड्स हम 2-2 बार डबल क्रोशिया करेंगे। तो चलिए कंप्लीट कर लेती हूँ मैं इसे। देखिए फ्रेंड्स, हमने अपना रो बना के कंप्लीट कर लिया है पूरा। ये हमने 2 चेन का एक 2 चेन ली थी तो ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया और लास्ट में हमने एक बार डबल क्रोशिया लिया। बीच की सभी चेनों में से हमने फ्रेंड्स 2-2 बार डबल क्रोशिया ले लिया। आप देखिए हम नेक्स्ट रो में क्या करेंगे, 3 चेन लेंगे और 3 चेन लेने के बाद जो हमारी नेक्स्ट चेन आ रही है फ्रेंड्स उसमें से हमें एक बार डबल क्रोशिया करना है और 2, ये जो 3 चेन ली थी एक डबल क्रोशिया ये हो गया हमारा।
थर्ड चेन में हमें फिर से एक डबल क्रोशिया लेना है और जो हमारी फोर्थ चेन आएगी फ्रेंड्स उसमें से हमें ये देखिए सेम चेन में से 2 बार डबल क्रोशिया लेना है। तो इस रो में हम 3 बार डबल क्रोशिया एक एक बार लेंगे और फोर्थ चेन में 2 बार डबल क्रोशिया लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स मैं ये रो कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स हमने ये रो बना के कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसमें 2 चेन ले लेंगे और 2 चेन लेने के बाद हम नेक्स्ट चेन में एक हाफ डबल क्रोशिया करेंगे। नेक्स्ट चेन में फिर से हम हाफ डबल क्रोशिया करेंगे। ये 2 चेन लेती है, ये भी एक हमारा हाफ डबल क्रोशिया हो गया फ्रेंड्स। अब ये हमारा 3 हाफ डबल क्रोशिया हो गए। अब हमारा ये चौथा हाफ डबल क्रोशिया हो गया और ये पांचवा और छठी चेन में फ्रेंड्स हमें यहाँ पे 2 बार हाफ डबल क्रोशिया ले लेंगे। ये देखिए एक बार हाफ डबल क्रोशिया हो गया और ये 2 बार। पूरी रो फ्रेंड्स हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। 5 बार हाफ डबल क्रोशिया एक बार लेंगे और छठी चेन में हम हाफ डबल क्रोशिया 2 बार लेंगे। तो चलिए मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स हमने अपना रो बना के कंप्लीट कर लिया। हम इसे अब काउंटिंग करके बनाएंगे। देखिए यहाँ से हमें 2 3 3 डबल क्रोशिया 3 चेन ले ली फ्रेंड्स और हमारी जो नेक्स्ट चेन होगी उसमें हमने एक डबल क्रोशिया किया और इसके नेक्स्ट चेन में हमने फिर से डबल क्रोशिया किया। ये 3 चेन का भी एक डबल क्रोशिया हो गया और ये 2 3 3 के बाद चौथी चेन में देखिए चौथा डबल क्रोशिया लेंगे हम और ये हमने पांचवा डबल क्रोशिया ले लिया। 5 डबल क्रोशिया के बाद हम 6 डबल क्रोशिया और लेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे हमने टोटल 6 डबल क्रोशिया ले लिया। अब हम देखिए यहाँ पे काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9। देखिए 9 चेन लिए, 9 चेन ही हो गई और हमने 10वीं चेन में फ्रेंड्स 10वीं चेन में हम एक डबल क्रोशिया कर देंगे। ये देखिए ये हमने डबल क्रोशिया कर दिया। अब हम यहाँ पे फिर से एक डबल क्रोशिया लेंगे। देखिए नेक्स्ट चेन में हमारा ये दूसरा डबल क्रोशिया हो गया, ये तीसरा डबल क्रोशिया हो गया फ्रेंड्स, ये चौथा डबल क्रोशिया हो गया, ये 5, ये 6, ये 7, 8 डबल क्रोशिया हो गया फ्रेंड्स, ये 9, ये 10, 11 और ये 12। देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे 12 डबल क्रोशिया ले लिए बैक साइड में, फ्रंट साइड में 6 ले लिए और 9 चेन हमने बाजू पे छोड़ दी। अब देखते हैं फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे कितनी चेन बच रही है। देखते हैं ये देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 हो गई। अब हमें यहाँ पे टोटल हमें 6 डबल क्रोशिया लेने फ्रेंड्स। तो 1 2 3 4 5 6, हमारा बिल्कुल यहाँ पे ठीक काउंटिंग आ जाएगी। एक चेन हम बैक साइड में और ले लेंगे एक डबल क्रोशिया, तो हमारा पीछे 13 डबल क्रोशिया हो जाएंगे, फ्रंट फ्रंट पे 6 और बाजू पे 9 चेन छोड़ देंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 चेन छोड़ के 10वीं चेन में फ्रेंड्स हमें ये डबल क्रोशिया लेना है और बाकी बची हुई चेनों में हमें सभी में डबल क्रोशिया कर देना। देखिए 3 डबल क्रोशिया हो गया हमारा यहाँ पे, ये 4 हो गया, ये 5 डबल क्रोशिया हो गया फ्रेंड्स, 5वीं चेन हो गई हमारी। देखिए 5, और ये जो हमारा लास्ट का हम 2 चेन का डबल क्रोशिया लेते हैं हम इसे भी नहीं छोड़ेंगे, इसमें भी हम एक बार डबल क्रोशिया करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स हमारा ये चोली बन के तैयार हो गई है बिल्कुल। इसमें हमने क्या किया, अब की हमने मार्क नहीं लगाया, हमने 6-6 चेन तो फ्रंट में ले ली और 12-13 चेन पीछे ले ली है बैक साइड में, और 9-9 चेन की हमने बाजू छोड़ दी है। देखिए फ्रेंड्स हम यहाँ पे 3 चेन ले लेंगे और 3 चेन लेने के बाद सभी चेनों में हम एक एक बार ये हाफ डबल क्रोशिया कर देंगे। सभी में हमें एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया करना है। अगर आपको चोली की लंबाई ज़्यादा चाहिए तो आप डबल क्रोशिया भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम हाफ डबल क्रोशिया लेंगे तो भी हमारी चोली की जो है लंबाई बहुत अच्छे से आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स मैं सभी चेनों में से यहाँ से हाफ हाफ डबल क्रोशिया ले लेती हूँ। देखिए हमारी ऐसे लंबाई इतनी आ जाएगी चोली की, बहुत ही अच्छे से हमारी चोली बन के आएगी फ्रेंड्स। तो चलिए मैं रो कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स हमने अपनी रो बना के बिल्कुल कंप्लीट कर लिया। अब हम इसमें अपना दूसरे कलर का धागा लगा लेंगे वाइट कलर में, इससे हमारा थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ड्रेस कॉम्बिनेशन हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स हम यहाँ से इस तरीके से अपने धागे को यहाँ से जोड़ लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए हमने एक चेन ली, 2 चेन ली और ये 3 चेन ली। इस धागे को हम अच्छे से खींचेंगे, वाइट वाले को और येलो वाले को भी अच्छे से खींच देंगे फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी यहाँ पे ये 3 चेन ले लिया हमने। अब सेम चेन में हमें यहाँ पे ये डबल क्रोशिया करना है। डबल क्रोशिया करा, पीछे से धागे को हम थोड़ा सा खींच देंगे। अब नेक्स्ट चेन में भी फ्रेंड्स हमें यहाँ पे डबल क्रोशिया ही करना है, 2 बार करेंगे इस चेन में भी। सभी चेन में फ्रेंड्स हम 2-2 बार करके डबल क्रोशिया कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं 2-2 डबल क्रोशिया करके पूरी रो कंप्लीट कर लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, हमने अपना ये रो बना के कंप्लीट कर लिया है यहाँ से। अब हम इस धागे को ऐसे खींच के छोड़ देंगे और हम यहाँ पे आ जाएंगे जहाँ पे हमने येलो का धागा का छोड़ रखा है। ये जो हमारी फर्स्ट चेन है फ्रेंड्स, इसमें से हम चेन लेंगे, दो दो चेन ले ली फ्रेंड्स हमने यहाँ पे। और यहाँ जितनी भी चेन हमारी है ये देखिए, इसमें हमें एक एक बार सभी में सिंगल क्रोशिया कर देना। ये देखिए हम इसकी हल्की हल्की आउटलाइन कर देंगे यहाँ से, बहुत ही सुंदर लगती है ये बनने के बाद। ये देखिए सिंगल सभी चेनों में हमने दो चेन लेनी है, दोनों चेन एक साथ उतार देनी है, दो चेन लेनी है, दोनों चेन एक साथ उतार देनी है। पूरी रो फ्रेंड्स हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। तो चलिए कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ये येलो कलर से पूरी आउटलाइन अपनी कर ली है। अब इसके बाद देखिए हमारा जो ये वाइट कलर का जो हमने धागा छोड़ रखा है, इसको हम क्या करेंगे, इस तरीके से हम इसमें ये जो हमारी चेन आ रही है यहाँ से इस पे भी हम एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे फ्रेंड्स, और ये वाइट कलर के धागे को खींच देंगे। अब हम ये देखिए यहाँ से वाइट कलर का जो धागा है अपना उसको हम ले लेंगे और यहाँ से हम 1 2 3, 3 चेन ले लेंगे फ्रेंड्स। और 3 चेन लेने के बाद 2 चेन हुई है फ्रेंड्स, ये तो हाँ ये 2 चेन हुई है क्योंकि हमने यहाँ से धागा बदला है हमारा। तो देखिए हमने यहाँ पे 3 चेन ले ली और जो हमारी फर्स्ट चेन आ रही है फ्रेंड्स, इसमें हमने एक डबल क्रोशिया करना है। फिर हम यहाँ पे 2 चेन लेंगे और ये देखिए दूसरी जो चेन आएगी उसमें हमारी 2 बार डबल क्रोशिया कर देंगे फ्रेंड्स। ये देखिए 2 चेन ली और एक चेन छोड़ के दूसरी चेन में हमने 2 बार डबल क्रोशिया ले लिया। फिर से हम यहाँ पे 2 चेन छोड़ लेंगे और एक चेन छोड़ेंगे, दूसरी चेन में हम यहाँ पे 2 बार डबल क्रोशिया कर देंगे। ये देखिए एक बार डबल क्रोशिया हो गया फ्रेंड्स और ये हमारा 2 बार डबल क्रोशिया हो गया। देखिए कुछ हमारा इस तरीके से पैटर्न आएगा ये। फिर से हमें ऐसे ही करना है, 2 चेन लेनी है और एक चेन छोड़ के दूसरी चेन में फ्रेंड्स हमें 2 बार डबल क्रोशिया लेना है। देखिए ये हमने एक बार डबल क्रोशिया लिया और सेम चेन में हमने 2 बार डबल क्रोशिया लिया। ये पूरी रो फ्रेंड्स हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। तो चलिए कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये रो बना के अपना पूरा कंप्लीट कर लिया और हमने यहाँ से ये चेन निकाल के छोड़ दी है। अब हम देखिए यहाँ पे अपने येलो कलर के ऊन पे आ जाएंगे। यहाँ से हम अपना येलो कलर का ऊन ऐसे ले लेंगे। ये हमने येलो कलर का ऊन लिया फ्रेंड्स और ये हमने 2 चेन ले लिए। 2 चेन लेने के बाद हमने यहाँ पे ये जो हमारा एक डबल क्रोशिया बना हुआ है फ्रेंड्स, इस पे हमें यहाँ पे देखिए सिंगल क्रोशिया करना है। ये जो लूप है हमारे फ्रेंड्स, इस पे हमें 2 2 सिंगल क्रोशिया करने हैं और ये जो हमारे 2 डबल क्रोशिया हैं इस पे हम एक बार करेंगे। ये जो लूप है हमारे देखिए एक बार डबल क्रोशिया की और सिंगल क्रोशिया करा, एक बार सिंगल क्रोशिया करा और ये जो हमारे डबल क्रोशिया है यहाँ पे हमने एक बार किया। इसको हम इसी तरीके से करते हुए फ्रेंड्स पूरा रो कंप्लीट करेंगे। लूप में से हम दो बार सिंगल क्रोशिया लेंगे और ये जो डबल क्रोशिया है इसके बीच में से हमें एक बार सिंगल क्रोशिया करना है। तो चलिए फ्रेंड्स मैं ये रो कंप्लीट कर लेती हूँ इसी तरीके से, फिर आपको नेक्स्ट स्टेप बताऊंगी कि आगे क्या करना है। देखिए फ्रेंड्स हम यहाँ पे बिल्कुल लास्ट में आ गए हैं और हम यहाँ से देखिए जैसे हमने ये जो चेन छोड़ रखी है वाइट कलर से, इसको हम इसी तरीके से फैलाएंगे और इस चेन में से फ्रेंड्स हम यहाँ पे ये सिंगल क्रोशिया करके अपना रो को कंप्लीट करेंगे और ये धागे को हम इस तरीके से नॉट लगा देंगे। अब देखिए हमारा दोनों धागे इसी साइड आ गए हैं और हमारा कुछ ये इस तरीके से आउटलाइन होके आ जाएगी। अब हमें फिर से अपना फ्रेंड्स ये जो वाइट कलर का धागा है ये देखिए इसको ले लेंगे हम इधर से। इधर से लेने के लिए अब हम देखिए इसमें चेन है जो हमारी येलो कलर की, इसको थोड़ा सा टाइट करेंगे और यहाँ से वाइट कलर का धागा इस तरीके से लेंगे। ये लिया हमने, देखिए दो चेन हो गई और ये तीन चेन। अब देखिए फ्रेंड्स हमें यहाँ पे जितनी भी हमारी चेन बनी हुई है 1 2 3, इस तरीके से करते हुए जैसे हमने यहाँ पे नीचे बना रखे थे तीन चेन हो गई है। तो हम यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट चेन आ रही है इसमें हम एक बार और डबल क्रोशिया कर देंगे। अब हमने यहाँ पे फिर से दो चेन लेनी है फ्रेंड्स। दो चेन लेने के बाद यहाँ पे एक चेन छोड़ेंगे, फिर से हम दूसरी चेन में ये एक डबल क्रोशिया लिया, सेम चेन में हम ये देखिए यहाँ पे डबल क्रोशिया लिया। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, एक चेन ये जो हमने दो डबल क्रोशिया ले रखे हैं इसके बाद हम एक चेन लेंगे और नेक्स्ट चेन में भी हम यहाँ पे एक डबल क्रोशिया करेंगे, सेम चेन में एक बार और डबल क्रोशिया करेंगे। ये देखिए हमारा कुछ इस तरीके से आ जाएगा आपकी बार। तो आपकी देखिए फ्रेंड्स हमें यहाँ पे ये हमने एक चेन ली और ये दो चेन ली। दो चेन लेने के बाद हमारा एक चेन छोड़ेंगे और जो दूसरी चेन आएगी फ्रेंड्स उस पर हमें ये दो डबल क्रोशिया लेने हैं। ये दो डबल क्रोशिया हो गया फ्रेंड्स। अब इसके बाद देखिए हमें एक चेन लेनी है यहाँ पे और इसके बराबर वाली चेन में ही हमें फिर से दो बार डबल क्रोशिया लेना है। ये देखिए एक बार हो गया और ये दो बार हो गया। अब ये हमारा एक के ऊपर दो होता जाएगा फ्रेंड्स। तो ये पूरी रो हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। देखिए दो चेन ली और ये जो हमारा डबल क्रोशिया आ रहा है एक चेन छोड़ने के बाद यहाँ पे हमने क्या है एक चेन छोड़ेंगे दूसरी चेन में, ये देखिए इसी तरीके से फ्रेंड्स देखिए हमने यहाँ पे दो डबल क्रोशिया ले लिया। अब एक चेन ली और इसके बिल्कुल बराबर वाली चेन में फिर से हमें दो बार डबल क्रोशिया लेना है।
तो ये रो पूरी हम इसी तरीके से फ्रेंड्स पूरी करेंगे। तो चलिए मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने अपना रो बना के कंप्लीट कर लिया। अब हम देखिए बिल्कुल लास्ट में आ गए। लास्ट में ज़्यादा हमारी जगह नहीं है, स्पेस नहीं है, तो हम इसमें क्या करेंगे, बस एक चेन लेके हम यहाँ पे एक बार डबल क्रोशिया करेंगे और सेम चेन में एक बार और कर देंगे। और ये रो हमारी बनके देखिए कंप्लीट हो गई है बिल्कुल। ये देखिए बहुत अच्छे से हमारा इसका ड्रेस का घेरा आ गया है। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे अब हमें आउटलाइन करनी है। ये हमारी येलो कलर की ऊन आ रही है और इसको हम जैसे ऐसे निकालते हैं और इस तरीके से हम यहाँ पे चेन ले लेनी है। चेन लेने के बाद देखिए हमें फिर से सिंगल क्रोशिया करना है। देखिए हमारा ये लूप आ गया, लूप में से हमने सिंगल क्रोशिया कर लिया। लूप में से हम दो बार सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर हम सभी चेनों पे से जितनी भी हमारी चेन आ रही है, देखिए अब तो हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया कर रखा है। ये देखिए अब इस चेन के ऊपर से, इस डबल क्रोशिया के ऊपर से हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया ले लेंगे। ये देखिए ये सिंगल क्रोशिया हमने इसमें से लिया, सिंगल क्रोशिया कर दिया। नेक्स्ट चेन में से सिंगल क्रोशिया कर देंगे। अब देखिए हमारा ये लूप आ गया है। इस लूप में से हमें फ्रेंड्स दो दो बार करना है सिंगल क्रोशिया और जितनी भी हमारी चेन आ रही है सब में से एक एक बार करेंगे। ये देखिए ये हमारी चेन आ रही है, सभी में से हमें एक एक बार सिंगल क्रोशिया करना है। देखिए ये हमारी चेन आ गई, यहाँ से भी हमने सिंगल क्रोशिया करा। अब लूप आ गया है, लूप में से हमें दो बार सिंगल क्रोशिया करना है फ्रेंड्स। पूरी रो हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे अपनी। तो चलिए इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने ये रो भी बना के अपना कंप्लीट कर लिया। आउटलाइन हमारी बहुत अच्छे से हो गई है फ्रेंड्स। अब हम देखिए इसमें वाइट कलर की और एक रो करेंगे। ये देखिए हमारा ये येलो कलर का धागा हमारे क्रोशिया हुक में है। अब हम इसमें देखिए वाइट डालेंगे, इसको खींच देंगे थोड़ा सा। 1 2 3, 3 चेन लेने के बाद देखिए फ्रेंड्स हमें नेक्स्ट चेन में अब हमारा घेरा काफ़ी अच्छे से आ चुका है, हमें ज़्यादा घेरा नहीं बढ़ाना है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे दो बार डबल क्रोशिया लिया, 1 2। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, 1 2 3, तीसरी चेन में हमें ले जाके यहाँ से एक बार दो बार डबल क्रोशिया कर देना है, क्योंकि हमारा घेरा नीचे काफ़ी अच्छे से आ गया है। 1 2, दो चेन लेंगे, 1 2 3, तीसरी चेन में फ्रेंड्स हमें दो बार डबल क्रोशिया करना है और इसी पैटर्न से हमें 1 2, देखिए इसी पैटर्न से हमें पूरी रो कंप्लीट करनी है फ्रेंड्स। चलिए मैं फ्रेंड्स रो कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप बताऊंगी। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा ये आ जाएगा, क्योंकि हमारा नीचे बहुत अच्छे से घेरा आ चुका है। तो ये वाली रो और मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप बताऊंगी।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका ये रो भी बना के कंप्लीट कर लिया। अब हम इसमें फिर से आउटलाइन करेंगे अपने येलो कलर से। येलो कलर हमने यहाँ छोड़ रखा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से अपना येलो कलर लेंगे, एक चेन लेंगे और एक चेन लेने के बाद देखिए जैसे हमने सभी में से ये जो हमारा डबल क्रोशिया आ रहा है फ्रेंड्स, इसमें से हमें सिंगल क्रोशिया करना है। नेक्स्ट चेन में से हमें सिंगल क्रोशिया करना है और ये जो लूप आ रहा है फ्रेंड्स, इसमें से हम दो बार सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर हमारे ये जो दो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर से भी हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। ये देखिए, और जो हमारा ये लूप आ रहा है, ये लूप में से हम दो दो बार सभी में सिंगल क्रोशिया करके फ्रेंड्स हम आउटलाइन कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं इसकी आउटलाइन बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे अपना फिर से वाइट धागा लगा लिया। एक चेन लेना है और एक चेन लेने के बाद 1 2 3 4, जो हमारी तीसरी चेन है उसमें हमें एक चेन निकालेंगे पहले, फिर दो चेन, फिर दो चेन, सेम चेन में डालेंगे। पहले एक चेन निकाल देंगे, फिर दो चेन निकालेंगे, फिर दो चेन निकालेंगे। सेम चेन में फ्रेंड्स एक चेन निकालेंगे, दो चेन निकालेंगे, फिर दो चेन निकालेंगे। सेम चेन में फिर से हमें एक चेन निकाली, फिर दो चेन निकाली, फिर दो चेन निकाली। फिर इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें करना है, एक चेन निकाली, दो चेन निकाली, फिर दो चेन निकाली, 1 2 3 4 5, ये 5 बार हम ट्रिपल क्रोशिया कर चुके हैं फ्रेंड्स। और ये देखिए हमारा ये छठा ट्रिपल क्रोशिया हो गया और ये एक सातवां डबल क्रोशिया हो गया। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम यहाँ पे 1 2 3, जो तीसरी जो हमारी चेन है फ्रेंड्स, यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। हमने सिंगल क्रोशिया कर दिया। एक चेन लेंगे, 1 2 3 4। अब चौथी चेन में हमें फिर से पहले एक चेन निकाली, फिर दो चेन, फिर दो चेन, फिर दूसरी बार करेंगे हम एक चेन निकाली, दो चेन निकाली, फिर दो चेन, फिर ऐसे करेंगे एक चेन निकाली, दो चेन निकाली, फिर दो चेन निकाली। ये 3 बार हो गया फ्रेंड्स हमारा। और ये देखिए हमारा 4 ट्रिपल क्रोशिया हो गया और ये हमारा 5 ट्रिपल क्रोशिया हो गया फ्रेंड्स, और ये हमारा 6 ट्रिपल क्रोशिया हो गया। अब हमारा ये 7 ट्रिपल क्रोशिया हो गया। 7 ट्रिपल क्रोशिया कर लिया हमने। इसके बाद 1 2 3 तीसरी चेन में जाएंगे और एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हम अपना पूरा रो इसी तरीके से इसे कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से हमारा बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बन के आएगा ये। तो चलिए मैं इसे पूरी जो हमारी ये जो रो है इसको बना के मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको नेक्स्ट स्टेप बताऊंगी। देखिए फ्रेंड्स मैंने ये रो बना के कंप्लीट कर लिया पूरा।
अब हम यहाँ से अपनी ऊन को यहाँ से कट करके निकाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ से वाइट कलर का ऊन कट करके अब निकाल दिया है और देखिए हमारा घेरा बहुत ही अच्छे से, कितना अच्छा से हमारा घेरा आ गया बनके फ्रेंड्स। अब हम देखिए इसमें क्या करेंगे, वाइट कलर के धागे को हम एक साइड रखेंगे। हल्की हल्की सी अब हमें इसमें सिर्फ आउटलाइन करनी रह रही है, हमारी ड्रेस बनके तैयार हो गई है। ये देखिए हमने यहाँ से अपना येलो कलर निकालेंगे लूप में से और हम यहाँ से चेन ले लेंगे। चेन लेने के बाद फ्रेंड्स हमें ये देखिए सभी चेनों में से हमें सिर्फ यहाँ पे सिंगल सिंगल क्रोशिया करना है। देखिए अगर आप इसको थोड़ा सा ज़्यादा हाईलाइट करना चाहते हैं तो आप इसमें ये देखिए इस तरीके से निकालेंगे चेन। ये हमने एक चेन ले ली, एक चेन और ले ली और हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करेंगे। अब हम एक चेन लेंगे, नेक्स्ट चेन में हमें फिर से एक सिंगल क्रोशिया करना है, फिर से एक चेन लेंगे और नेक्स्ट चेन में हमें फिर से एक सिंगल क्रोशिया करना है, फिर एक चेन लेंगे फ्रेंड्स, नेक्स्ट चेन में हमें फिर से एक सिंगल क्रोशिया करना है, फिर एक चेन लेंगे और एक चेन लेने के बाद देखिए यहाँ से हम सिंगल क्रोशिया करते हुए आते जाएंगे। सभी सिंगल क्रोशिया से पहले हमें एक चेन लेनी है फ्रेंड्स। ये देखिए अब हमने यहाँ पे एक चेन और ले ली और एक चेन लाने के बाद देखिए जहाँ हमने सिंगल क्रोशिया कर रखा है यहाँ पे लाके हमें एक सिंगल क्रोशिया और कर देंगे। फिर हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम ये जो सिंगल क्रोशिया के आगे ये लूप आ रहा है यहाँ पे आके यहाँ पे भी एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। और ये देखिए हमने एक चेन ली। अब जितनी भी चेन है फ्रेंड्स सभी में से हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करेंगे। एक चेन ली, नेक्स्ट चेन में हमने एक सिंगल क्रोशिया करा, एक चेन ली, नेक्स्ट चेन में एक सिंगल क्रोशिया करा, एक चेन ली। सभी चेन जैसे हमने फ्रेंड्स करी है पिछली बार इसमें करी है। ये देखिए सभी सिंगल क्रोशिया में हमें एक चेन लेनी है और एक सिंगल क्रोशिया, एक चेन और एक सिंगल क्रोशिया। अब हम देखें यहाँ पे आ गए हैं जहाँ पे हमारा ये सिंगल क्रोशिया का लूप आ रहा है, तो यहाँ भी फ्रेंड्स हमें इसी तरीके से ये देखिए एक सिंगल क्रोशिया ले लिया। अब ये हमारा जो एक सिंगल क्रोशिया हमने यहाँ पे लिया था फ्रेंड्स, देखिए इसके साइड वाले लूप में जाएंगे, यहाँ भी हमें सिंगल क्रोशिया लेना है। यहाँ हमने चैन नहीं लिया। अब हम ये चेन लेके सभी चेनों में फिर से सिंगल सिंगल क्रोशिया कर देंगे। एक चेन लेंगे, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया, एक चेन लेंगे, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम करते करते अपना ये पूरा रो कंप्लीट कर देंगे फ्रेंड्स। तो चलिए मैं पूरा रो कंप्लीट कर लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ये आउटलाइन पूरी करके तैयार कर ली है और हमारी देखिए ड्रेस बहुत ही अच्छी से आ गई है। हम यहाँ पे अगर आपके पास कोई वाइट बटन हो तो आप यहाँ लगा सकते हैं और नहीं तो आप वाइट कलर में फ्लावर बना के भी लगा सकते हैं यहाँ पे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे कैप बना लेते हैं। कैप बनाने के लिए देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे टोटल 22 चेन ले ली है और इसके बाद देखिए मैंने 2 चेन एक्स्ट्रा भी लिए हैं। टोटल मैंने यहाँ पे 24 चेन ली है। तो अब हम 2 जो चेन है हमारी उनको स्किप करेंगे फ्रेंड्स। 2 चेन स्किप करने के बाद ये देखिए हमारी जो तीसरी चेन आएगी इसमें हमें देखिए एक डबल क्रोशिया करेंगे फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट चेन में भी हमें डबल क्रोशिया करना है। कैप बनाना तो मैंने कई बार बताया फ्रेंड्स। ये सिंपल मैं कैप बनाती हूँ, बहुत ही इजी होती है और बहुत ही सुंदर लगती है बनने के बाद। तो ये देखिए हम सभी चेनों में से एक एक बार डबल क्रोशिया कर लेंगे फ्रेंड्स। चलिए मैं इसको येलो वाली ये वाली रो कंप्लीट करने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ। इसी तरीके से हमें सभी चेनों में से एक एक बार डबल क्रोशिया करना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये रो बना के कंप्लीट कर लिया अपना पूरा। अब हम देखिए इसमें यहाँ पे हम 2 चेन ले लेंगे और 2 चेन लेने के बाद जो हमारी नेक्स्ट चेन आ रही है फ्रेंड्स उसमें हमें यहाँ पे ये एक बार डबल क्रोशिया किया और ये एक बार और डबल क्रोशिया किया। फिर एक चेन छोड़ेंगे सेकंड चेन में, फिर से हमने यहाँ पे ये एक बार डबल क्रोशिया किया, ये 2 बार डबल क्रोशिया किया और ये 3 बार डबल क्रोशिया किया। यहाँ पे हमने सिर्फ 2 बार किया है क्योंकि हमारा बिल्कुल लास्ट कॉर्नर है, उधर हमें ज़्यादा घेर नहीं बढ़ाना है। इसको बीच में से हमें थोड़ा सा चौड़ाई करनी है, इसकी बढ़ानी है। तो एक चेन छोड़ेंगे, दूसरी चेन में इसमें हमें 3 बार डबल क्रोशिया लेना है फ्रेंड्स। तो चलिए मैं ये पूरी रो इधर से कंप्लीट कर लेती हूँ। इसी तरीके से एक चेन छोड़ेंगे और एक चेन में से 3-3 बार डबल क्रोशिया ले लेंगे फ्रेंड्स हम। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये पूरी रो कंप्लीट कर ली। देखिए थोड़ा सा हमारी गोलाई की शेप आ गई है। अब हम यहाँ से अपनी ऊन को कट करके निकाल देंगे। ये देखिए हमने यहाँ से कट करके निकाल दिया। अब हम यहाँ पे अपना वाइट कलर का ऊन लगाएंगे फ्रेंड्स। वाइट कलर का देखिए हम ऊन यहाँ से लगाएंगे इस साइड से। ये तो हमने बॉर्डर बना दिया है इसका पूरा जो हमारी ड्रेस का बनेगा। तो उसके बाद हम यहाँ से अपना ऊन निकालेंगे वाइट। ये हमने 2 चेन ले ली फ्रेंड्स। 2 चेन लेने के बाद जो हमारी ये नेक्स्ट चेन आ रही है इसमें से हमें ये देखिए डबल क्रोशिया करेंगे एक, फिर नेक्स्ट चेन में जाएंगे और नेक्स्ट चेन में फिर से हम डबल क्रोशिया करेंगे। इसमें हमें क्या करना है, जितनी भी हमारे पास चेन है फ्रेंड्स सिंपल सिंपल हमें सभी में से एक एक बार डबल क्रोशिया करना और हमें कुछ भी नहीं करना है। ये हमारा हेड ऑन का जो पार्ट है वो है। ये देखिए, ये हमने डबल क्रोशिया करा। सभी चेनों में से फ्रेंड्स हमें एक एक बार डबल क्रोशिया कर देना है। एक रो हमने ये कर लेंगे और इसके बाद एक रो और कर लेंगे। टोटल हम वाइट की दो दो रो कर लेंगे फ्रेंड्स वाइट कलर से। ये देखिए, सिंपल हमें डबल क्रोशिया करना और कुछ नहीं करना। ये देखिए, ऐसी ही मैं यहाँ पे दो रो कंप्लीट करने के बाद आपको बताती हूँ नेक्स्ट में हमें क्या करना है। तो चलिए मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये रो बना के कंप्लीट कर लिया। अब हम यहाँ से क्या करेंगे, अपनी ऊन को कट करके निकाल देंगे। थोड़ा सा लंबा करके कट करके निकालेंगे, जिससे कि हम यहाँ पे इसको स्टिच कर देंगे। ये देखिए, हमने कट करके निकाल दिया और यहाँ पे अच्छे से नॉट लगाएंगे। चलिए तो फ्रेंड्स, मैं इसमें सुई में ये धागा डाल लेती हूँ ज़रा। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये बना के कंप्लीट कर लिया अपना बिल्कुल ही। अब हम देखिए इसमें क्या करेंगे, इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और हमने यहाँ से आपको सिलना बताया है। जैसे हमारा ये धागा आ गया है, इसको हम क्या करेंगे, एक चेन से डालेंगे, दूसरी चेन में निकालेंगे, एक चेन से डालेंगे, दूसरी चेन में निकालेंगे। ऐसे करते करते फ्रेंड्स हम इसको इस तरीके से निकाल देंगे। ये हमने इस तरीके से निकाला। इस तरीके से निकालने के बाद हम इसको खींच देंगे अच्छे से, इस तरीके से। और ये जो हमारे एक्स्ट्रा धागे हैं हम इसको बाहर की साइड रखेंगे। स्टिचिंग करना मैंने कई बार बताया फ्रेंड्स। ये देखिए, हम इसको अच्छे से टाइट करके इसको यहाँ से स्टिच कर देंगे। ये देखिए, कट कर देंगे। ये जो भी हमारा एक्स्ट्रा बचा हुआ है इसको हम कट करके निकाल देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये कैप बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, देखिए हमारी कितनी अच्छे से शेप आ गई है। तो ये हमारी कैप हो गई फ्रेंड्स और ये हमारी ड्रेस हो गई। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें थोड़े से ये मोती लगा दिए, कैप पे भी लगा दिए और ये मैंने डोरी बना दी है, जिससे कि हम कान्हा जी को इसे बड़े आराम से पहना सकते हैं। तो चलिए मैं इसे कान्हा जी को पहना के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए हमारे कान्हा जी हैं, ये हमारे 5 नंबर के कान्हा जी हैं। आप ये ड्रेस चाहे तो 5 नंबर के कान्हा जी को भी पहना सकते हैं बहुत ही आराम से।
ये देखिए बाद में हम ये लड्डू वाला हाथ डाल देते हैं, पहले दूसरा हाथ डालते हैं। ये देखिए इसको हम पीछे ले जाएंगे इस तरीके से और अच्छे से हम ये कान्हा जी को देखिए बहुत ही अच्छे से आ जाएगी हमारी ये ड्रेस कान्हा जी को। और ये जो हमारी डोरी है इसको हम निकाल लेंगे इससे। ये देखिए हमारी कैप भी बन के तैयार हो गई है, जो कि इनको बहुत ही अच्छे से आ रही है। बहुत घेरदार हमारी ड्रेस बनी है। देखिए फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे से हमारी कान्हा जी को आ भी रही है। तो चलिए मैं इसका लुक चेंज करके आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी से हमारी ड्रेस आ गई है कान्हा जी को, बहुत ही सुंदर लग रही है। देखिए इसका डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लग रहा है और हमारी कैप भी बिल्कुल फिट आ गई है। तो फ्रेंड्स आपको ये ड्रेस कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। राधे राधे।